Momo का नाम लेते ही आज के युवाओं के मुंह में पानी आ जाता है। ये momos बहुत ही स्वादिष्ट व्यंजन होते हैं, इसलिए इस business में आने वालों की संख्या भी बहुत तेजी से बढ़ रही है। आज इस business के बारे में आपको कुछ जानकारी देंगे। momos का business कहाँ से शुरू किया जाए? momos का business उस जगह चल सकता है जहां पर युवाओं की भीड़ सबसे अधिक आती जाती हो, जैसे metro station, city bus station, college, hostel, shopping mall, सिनेमाघर, पार्क और मनोरंजन केंद्र, एजुकेशन हब, बड़े होटल और रेस्टोरेंट के पास, बड़ी बड़ी कैंटीन्स और होटल के पास। कितनी तरह के momos बनाए जा सकते हैं? momos की अनेक वैरायटीज़ हैं। ये वेज और नॉन वेज दोनों ही बनाए जाते हैं, लेकिन भारत में कितनी तरह के momos युवाओं के बीच लोकप्रिय हैं, उनमें से कुछ इस तरह से हैं। Steam momos, fried momos, tandoori momos, veg momos, paneer momos, chicken momos, soybean momos, गोभी पत्ता गोभी momos. Momo बनाने की विधि। momos के साथ दो तरह की चटनी बनाई जाती है। एक टमाटर और लाल मिर्च से मिलाकर मसाले डालकर बनाई जाती है। आलू, दूध, क्रीम के मसालों से बनाई जाने वाली चटनी को मेयोनीज कहते हैं। momos की दूसरी तरह की चटनी और अचार से भी खाया जाता है। momos को मैदे से बनाया जाता है। मैदे को अच्छे से गूंथ लें, उनकी छोटी छोटी लोई यानी पेड़े बनाकर पूड़ी की तरह पतला पतला बेल लिया जाता है। फिर उसे अपनी मनपसंद सब्जी और सोयाबीन को मिलाकर फ्राई करके एक पिट्ठी बना ली जाती है। इस पूड़ी में इस पिट्ठी को भरकर एक बर्तन में पानी चढ़ाकर उस पर चलनी नुमा कटोरे में तेल लगाकर ये भरे हुए momos रख दिए जाते हैं और उसको 15 से 20 मिनट बाद उतार कर चटनी के साथ खाया जाता है। इस पूरी प्रक्रिया में केवल momos को भरने और उसको बंद करने में ही काफ़ी दिक्कतें आती हैं, जो प्रैक्टिस से आसान हो जाती हैं। इन momos को फ्राई भी किया जा सकता है, तंदूर में भी इन्हें पकाया जा सकता है। momos बनाने के काम आने वाले उपकरण: गैस स्टोव, 2 कढ़ाई, चमचे, मिक्सर ग्राइंडर, एक भगोना, छलनी, चटनी रखने के लिए बर्तन, डिस्पोजल प्लेट, डिस्पोजल दोने, डिस्पोजल ग्लास। momos बनाने के लिए रॉ मटेरियल: चटनी के लिए कच्चा माल, टमाटर, लाल मिर्च, लहसुन, नमक, चाइनीज नमक, मैगी मसाला, मोमो मसाला, चीनी, शुगर पिट्ठी के लिए, पत्ता गोभी, हरा धनिया, प्याज, अदरक, गाजर, लहसुन, सोयाबीन, नॉनवेज के लिए चिकन मसाले, दखनी मिर्च, पीली मिर्च, चाट मसाला, गरम मसाला, मैगी मसाला, momos के लिए मैदा, नमक, फैट्स। कैसे शुरू करेंगे business? अपने प्रतिद्वंदी पर पूरी नज़र रखें। उसकी कमियों को ध्यान में रखकर आप ग्राहक को वो देने का प्रयास करें जो आपका प्रतिद्वंदी नहीं दे रहा है। आप अपना प्रॉफिट और लॉस का हिसाब लगाकर कॉम्पिटिटर से थोड़े कम रेट पर अपना माल बेचें। इससे कुछ ग्राहक आपकी ओर आने का प्रयास करेंगे। जब ग्राहक आएँ तो उन्हें अच्छी तरह से डील करके उसका विश्वास जीतने की कोशिश करें। इसके अलावा आप जब भी अपना business शुरू करें तो आप अपनी दुकान का प्रचार करें। दुकान या स्टॉल का शुभारंभ भी कुछ नए अंदाज से करें ताकि लोगों की नजरें आप पर पड़ें और आप उसका फायदा उठाएं। कौन कौन से लाइसेंस चाहिए?
आपको business शुरू करने के लिए एक लाइसेंस लेना होगा। वो लोकल बॉडी, नगर निगम या नगर पालिका और ग्राम पंचायत से फूड लाइसेंस लेना होगा, नहीं तो इस विभाग के कर्मचारी आपको परेशान कर सकते हैं। FSSAI से भी फूड लाइसेंस लेना होगा। बाकी अन्य लाइसेंस रजिस्ट्रेशन business बढ़ने के बाद लेने पर विचार करें। लागत कितनी आएगी? momos के business में लागत कच्चा माल और बनाने के काम आने वाले उपकरणों पर लगती है, लेकिन सबसे अधिक लागत आपको अपने स्टॉल या ठेला को सजाने के लिए लगती है। युवाओं को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए काउंटर और ठेले को सजाने पर खर्च करना पड़ता है। ये जानकार व्यक्ति के अनुसार ठेला तो आपको 10,000 रुपये में मिल सकता है, लेकिन उसकी सजावट पर 50,000 रुपये खर्च करने पड़ सकते हैं। इसके अलावा मोमो बनाने के लिए बर्तन, गैस, मिक्सर ग्राइंडर, कच्चा माल आदि पर खर्च करना होता है। इस तरह से इस business में 2 लाख से 3 लाख रुपए तक की लागत आ सकती है। मुनाफा कितना मिल सकता है? मुनाफे के बारे में आप चौंक सकते हैं। मुनाफा ही इस business का सबसे अधिक आकर्षण है, इसलिए momos के स्टॉल की संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है। एक अनुमान के अनुसार इस business में मुनाफा 60 से 70% या इससे भी अधिक मिलता है। इस business से जुड़े एक अनुभवी जानकार के अनुसार एक momos की कुल लागत 1 रुपये से 1.5 रुपये के बीच आती है। स्टॉल पर ये एक momos 3 रुपये तक बेचा जाता है। वैसे एक दुकानदार कम से कम 500 momos बेचता है। यदि बाजार में मंदी हो तो वो दुकानदार 200 momos तो बेच ही लेता है। यदि आप रोजाना के 200 momos भी बेचते हैं, एक मोमो पर 150 1.75 रुपए तक बचत हो जाएगी। यदि आप रोजाना के 200 momos की बिक्री को मान लें तो एक दुकानदार को 200 momos पर रोजाना 3500 रुपए की आमदनी होती है। यदि इसे 3000 भी मान लिया जाए तो एक मोमो विक्रेता प्रति माह 60,000 रुपये कमाता है। ये तो हुई नए विक्रेता की बात, जो 10-10 साल से स्टॉल लगाए हुए हैं, जहां लाइन लगकर लोग momos खरीदते हैं, वहां तो एक महीने में 2 लाख से अधिक की कमाई होती है। अपना business कैसे बढ़ाएं? आप अपने business को और बढ़ाना चाहते हैं तो आपको ऑफलाइन business के साथ ऑनलाइन business का सहारा लेना पड़ेगा। इसके अलावा अपने पैम्फलेट, पोस्टर, पर्चे आदि का वितरण उन क्षेत्रों में करवाएं जहां पर आपके संभावित ग्राहक रहते हों। इसके अलावा आप गूगल my business में अपनी फर्म का डिटेल दे दें तो उससे भी ग्राहक आपको मिल सकते हैं।
OkCredit, business okay है।